Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आप सभी का स्वागत है एंड आज के दिन अगेन एक बेहतरीन चैप्टर का मैथमेटिक्स का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं। और आप जानते हो कि यार हमारे टेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स टू यानी ज्योमेट्री सब्जेक्ट का एक नया चैप्टर ऑलरेडी स्टार्ट किया था हमारे न्यू बैच के अंदर, जिसका नाम है दोस्तों पाइथागोरस थ्योरम। और आपको एक चीज बता दूं कि यार ऑलरेडी हमारे चैनल के ऊपर आप सभी टेंथ स्टैंडर्ड के हर एक सब्जेक्ट का हमारे व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस का पूरा सिलेबस पहले से कंप्लीट है। तो अगर आप आगे की पढ़ाई करना चाहते हो और पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ना चाहते हो, पूरा सिलेबस पढ़ना चाहते हो, तो व्हाइट बोर्ड वाले पहले से ही वीडियोस है। हर चैप्टर, हर सब्जेक्ट, हर लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस आपको देखने मिल जाएंगे। और ये जो नया बैच आया है, नया बैच के भी कंटिन्यूस वीडियोस आ ही रहे हैं आप लोग को, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हर चीज आपको कंटिन्यूस मिल रहा होगा। तो मैथ्स का पार्ट टू का चल रहा है हमारा पाइथागोरस थ्योरम, इसका लेक्चर नंबर टू लेकर आऊं। तो आज और दो इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेस के ऊपर डिस्कस करना है जो कि प्रॉपर्टी है। एक है थर्टी सिक्सटी नाइंटी डिग्री थ्योरम के ऊपर और एक है forty five forty five degree ninety degree theorem के ऊपर हमें पढ़ना है, ठीक है। तो ये दोनों थ्योरम के जो बेसिक रूल्स होते हैं, जो बेसिक फॉर्मुलेज होते हैं, वही पूछा जाता है एग्जाम में, तो वो मैं बताऊंगा और साथ ही मैं उनके बेस पे कुछ एग्जांपल्स आपको बताने वाला हूं। बस आपको एक ही काम करना है, हमारी वीडियो को एंड तक देखना है। ये छोटा सा वीडियो होने वाला है दोस्तों, ठीक है ना, बहुत छोटा वीडियो होगा जिसमें सिर्फ हम लोग एग्जांपल्स और कुछ फॉर्मुलेज पढ़ने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसको अगर आप पढ़ लोगे तो ये दो जो चीजें पढ़ाने जा रहा हूं, ये दोनों के ऊपर दो क्वेश्चन जरूर आते हैं, मतलब एक थर्टी सिक्सटी के ऊपर और एक फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव के ऊपर। अक्सर आपने एग्जाम में नोटिस किया होगा, ये दोनों में से एक तो आना ही आना है, लेकिन कभी कभी दोनों भी आ जाते हैं। दो दो मार्क्स के लिए टोटल चार मार्क्स के यहां से आपको बन जाएंगे। हो सकता है एमसीक्यूज के भी कुछ क्वेश्चंस इसमें से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखो। साथ ही में आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जरूर से फॉलो कर लेना और बहुत अच्छा लगेगा जब आप मुझे मैसेज करोगे, मेंशन करोगे तो काफी अच्छा लगेगा, तो जरूर से करना। चलिए टॉपिक पे आते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि टॉपिक क्या है हमारा, property of thirty sixty degree ninety degree triangle. तो ये जो थर्टी सिक्सटी डिग्री नाइंटी डिग्री क्या होता है, तो सबसे पहले let suppose I am taking this triangle here, ठीक है। एक ट्रायंगल है मेरे पास जिसका नाम है दोस्तों ए बी सी, ये ट्रायंगल है। अब ये ट्रायंगल में अगर आप देखोगे तो मेरे पास एंगल ए जो दिख रहा है आपको, ये थर्टी डिग्री दिख रहा है, ठीक है। जब ये थर्टी डिग्री है, एंगल सी आपको सिक्सटी डिग्री दिख रहा है, तो ये थर्टी ये सिक्सटी हो गया नाइंटी, तो बचा हुआ कितना होगा ninety, because we all know that कि पूरा का पूरा एक ट्रायंगल में तीन एंगल होते हैं और वो तीनों एंगल को अगर प्लस कर दिया जाए, the sum of all the angles in any triangle is 180 degree, we all know that, ये हमें पता है बहुत अच्छी तरीके से, करेक्ट है। तो ये जो ट्रायंगल होगा, ये ट्रायंगल के अंदर, ये ट्रायंगल के अंदर तीन एंगल है, ये तीनों एंगल क्या होंगे, प्लस करके 180 होंगे। तो ये तो एक्चुअल में मुद्दे की बात नहीं, मुद्दे की बात ये है कि जब भी आपको ऐसा दिया रहेगा कि कोई ट्रायंगल के अंदर 30, 60 और 90 तीनों एंगल दिए हुए हैं, तो हमारे कुछ फॉर्मुलेज बनते हैं। क्या फॉर्मुलेज बनते हैं और उसी के बेस पे, फॉर्मुलेज के बेस पे हमारे क्वेश्चंस क्या बनते हैं वो आपको मैं बताने वाला हूं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये आपको दिख रहा होगा दो फॉर्मुलेज है, that is number one formula, number two formula. Number one क्या बोलता है कि साइड अपोजिट टू 30 डिग्री, मतलब जहां पे भी 30 डिग्री का एंगल दिख रहा है, ये एंगल, ठीक है, इसके अपोजिट में, उसके अपोजिट मतलब क्या होगा, उसके सामने जो भी साइड दिख रहा है, कौन सा साइड दिख रहा है दोस्तों, BC, side opposite to 30 degree. ये ये ट्रायंगल के हिसाब से मेरा 30 डिग्री के अपोजिट क्या दिख रहा है, बीसी दिख रहा है।
आपका जो क्वेश्चन आएगा उसके ऊपर देख लेना कौन सा दिया रहेगा। मतलब हो सकता है ना कि एबीसी के बदले एक्स वाई जेड दिया हो, एल एम एन दिया हो, कुछ भी दिया सकता है। तो जहां पे भी 30 डिग्री दिख रहा है उसके अपोजिट में जो भी साइड रहेगा उसका वैल्यू अगर मुझे निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, हाफ मल्टीप्लाई बाय हाइपोटेनस करना पड़ेगा। अब आप हाइपोटेनस का मतलब तो आप जानते होंगे, लेकिन अगर नहीं जानते हो कोई बात नहीं। हाइपोटेनस का मतलब होता है 90 के अपोजिट वाला साइड, ठीक है। कहीं पे भी कोई भी ट्रायंगल में 90 डिग्री होता है, खासकर राइट एंगल ट्रायंगल में, ठीक है, या फिर 30 60 में भी 90 होता है। तो जहां पे भी आपको 90 दिख रहा है, आपको 90 के अपोजिट में जो भी साइड दिख रहा है, 90 के अपोजिट में जो भी साइड दिख रहा है वो आपका हाइपोटेनियस साइड होता है। क्या बोलते हैं उसको, हाइपोटेनियस। और ये हमने आपको बताया भी था पाइथागोरस के पहले लेक्चर में, ठीक है ना। तो यहां पे देखो, एक ये वर्ड जो बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनना, आपको याद रखना है, side opposite to 30 degree is equal to half multiply by hypotenuse. उसी प्रकार जो दूसरा फॉर्मूला है, साइड अपोजिट टू 60 डिग्री जो भी होगा is equal to root three by two of hypotenuse. तो दो चीज आपके माइंड में बिठा लो, अभी से याद कर लो। क्या बोला मैंने कि जब भी आपको side opposite to 30 degree निकालना है, मतलब one by two multiply by hypotenuse. Whenever you want to calculate side opposite to side opposite to 60 degree, तो ये आपका क्या आएगा, that is root three by two of hypotenuse, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से समझो, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करो। तो साइड अपोजिट टू 30 डिग्री क्या है हमारे लिए, यहाँ पे बीसी है, तो बीसी का वैल्यू क्या आ जाएगा, that is one by two of hypotenuse. Hypotenuse क्या है मेरा, एसी, तो BC is equal to one by two of AC, यहां से हम लोग निकाल सकते हैं। वैसे साइड अपोजिट टू 60 डिग्री निकालना है तो 60 डिग्री क्या है, that is root three by two, AB है ना, 60 के अपोजिट में क्या है, एबी वाला साइड है, तो एबी का वैल्यू निकालना है, मतलब मुझे रूट थ्री बाई टू करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई बाय हाइपोटेनस क्या है, एसी, तो root three by two multiply by hypotenuse मतलब root three by two AC. ये क्या है हमारे लिए, क्या है, it is it is nothing but what formula. ये आपके क्या है, फॉर्मूले से, करेक्ट है, समझ में आ गया। अब ये तो आपने फॉर्मूलेस पढ़ लिए, अब फॉर्मूलेस के बेस पे हम क्या करते हैं, कुछ एग्जांपल्स आपको सॉल्व कराते हैं। चलो एक ही एग्जांपल कराऊंगा, देखो मेरे को आज ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाना है, ठीक है, आप लोग के लिए थोड़ा सा मैं आराम देना चाह रहा हूं क्योंकि बहुत सारे वीडियो व्हाइट बोर्ड वाले भी प्रेजेंट है, तो हम साइमल्टेनियसली बनाएंगे और जो नया बैच है ना उसका सिलेबस भी एकदम टाइम के पहले ही हो जाएगा, टेंशन बिल्कुल मत लेना, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको देखो, क्या बोल रहा हूं मैं, इन ट्रायंगल एलएमएन क्या है मेरा जो ट्रायंगल है एलएमएन नाम का, ये ट्रायंगल पहले बना लेता हूं मैं, एक ट्रायंगल बना लेता हूं। Let suppose I am making one triangle here, ठीक है, एक ट्रायंगल है मेरा जिसका नाम क्या है, एल एम एन, इसको नाम मैं दे देता हूं ट्रायंगल एल एम और एन। ये ट्रायंगल में एंगल एल जो है वो 30 डिग्री है, मतलब ये वाला कितना है 30 डिग्री, एंगल एन जो है ये 60 डिग्री है और ये वाला एम जो है 90 डिग्री है, बोल के रखा है। एल एन का जो वैल्यू है, एल एन का जो वैल्यू है 6 सेंटीमीटर, मतलब ये जो एल एन है इसका जो वैल्यू है वो है कितना, 6 सेंटीमीटर। हमें पूछा है कि ये जो एम एन है इसका वैल्यू निकालो और ये एल एम है इसका वैल्यू निकालो। तो सबसे पहले आपको ये डायग्राम देख के या फिर क्वेश्चन को पढ़ के ही समझ में आ गया कि यहां पे 30 डिग्री भी है, 60 डिग्री भी और 90 डिग्री, मतलब ये कौन सा प्रॉपर्टी लगने वाला है, according to 30 60 degree 90 degree theorem. तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, अकॉर्डिंग टू thirty degree sixty degree ninety degree क्या ट्रायंगल थ्योरम, इसके अकॉर्डिंगली मैं क्या बोल सकता हूं, ये जो formula according to thirty sixty degree ninety degree triangle, इसके अकॉर्डिंगली मैं क्या बोल सकता हूं यहां पे, that is side opposite to, ठीक है, ओके। तो इस ट्रायंगल के अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो हमें एक्चुअल में क्या निकालना है, एमएन और एलएन। तो एमएन आप देखो, सबसे पहले अगर मुझे एमएन निकालना है तो एमएन का मतलब क्या है, थर्टी के अपोजिट वाला साइड है ना एमएन। तो अगर मुझे एमएन निकालना है तो एमएन का वैल्यू क्या हो जाएगा, side opposite to thirty degree क्या होता है, एमएन का वैल्यू क्या हो जाएगा, that is one by two of hypotenuse, क्या हो जाएगा, वन बाय टू ऑफ हाइपोटेनियस। अब ये इसका मतलब हुआ one by two of hypotenuse, ठीक है। इसका मतलब मैं लिख सकता हूं यहां पे MN will be equal to one by two of hypotenuse, मेरे लिए क्या है, एलएन है, ठीक है। तो मैं अगेन क्या लिख सकता हूं, therefore MN will be equal to, यहां पे नीचे लिखता हूं, चलो यहां पे नहीं लिखता हूं, यहां पे लिखता हूं, therefore MN will be equal to one by two of LN कितना वैल्यू है, सिक्स है, तो टू वन टू, टू थ्री सिक्स, मतलब आंसर कितना आ गया एमएन का, MN is equal to three centimetre. MN का वैल्यू आपने यहां से निकाल लिया। सेम दूसरा आपको क्या निकालना था मुझे बताओ, दूसरा आपको निकालना था एलएम। एलएम किधर है, ये वाला एलएम है, ये साइड जो है एलएम है। अब एलएम किसके अपोजिट है, सिक्सटी के अपोजिट है, मतलब कौन सा फॉर्मूला लगेगा, सिक्सटी के अपोजिट वाला। तो मतलब मैं क्या बोल सकता हूं, मुझे अगर एलएम निकालना है, एलएम निकालना है तो ये किसके अपोजिट है, सिक्सटी डिग्री के अपोजिट है। तो मतलब क्या होता है formula, root three by two of hypotenuse, यही होता है ना formula, root three of hypotenuse. तो therefore L M will be equal to root three by two multiply by hypotenuse क्या है, एल एन है, मतलब multiply by L M, that is root three by two multiply by six, तो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, therefore L M will be equal to three root three और सेंटीमीटर। अब आप ये तो लिख सकते हो, लेकिन मैं एक और चीज यहां पे बोलना आपको भूल गया कि कभी भी आप ये जो फॉर्मूला लिखते हो ना, इसका रीजन आप लिख दो, that is side opposite to opposite to thirty degree. ये क्यों लिखा आपने, क्योंकि ये side opposite to thirty degree. उसी प्रकार ये ये क्यों लिखा, क्योंकि ये साइड अपोजिट टू ये किसके डिग्री है, सिक्सटी डिग्री के अपोजिट है, तभी तो ये फॉर्मूला आ रहा है ना, तो डायरेक्टली आपने फॉर्मूला लिखा। तो ऐसा रीजन आप बताने का कि हाँ ये side opposite to thirty degree है, इसके लिए हमने ये फॉर्मूला लिखा, ये side opposite to sixty degree है, इसके लिए हमने ये फॉर्मूला लिखा, ठीक है, समझ में आ गया। तो देखो ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, बहुत चुटकी बजाते आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हो, क्लियर है, समझ में आ गया। अब चलते हैं हमारे दूसरे टॉपिक, आज के दूसरे टॉपिक के ऊपर, जो कि दोस्तों प्रॉपर्टी ऑफ forty five degree, forty five degree, ninety degree triangle. अब ये जो forty five, forty five, ninety जो है, इस, इसकी अगर मैं बात करूं, बहुत सिंपल है इसका फंडा, ठीक है। अगेन यहां पे एक ट्रायंगल है, दिख रहा है आपको, और जब भी forty five, forty five, ninety की बात आती है तो ट्रायंगल कौन सा होता है, राइट एंगल ट्रायंगल होता है, क्योंकि अगर एक फोर्टी फाइव है, एक दूसरा फोर्टी फाइव है, ये तीसरा क्या होगा, नाइंटी होगा, तो ये क्या बन जाएगा, that is right angle triangle बन जाएगा, करेक्ट है, समझ में आ गया। अब ये जो राइट एंगल ट्रायंगल में जो एबीसी दिख रहा है, यहाँ पे एक एंगल ए फोर्टी फाइव है, सी फोर्टी फाइव है एंड बी नाइंटी डिग्री है। तो इसमें क्या होता है ना, फॉर्मूला जो बनता है वो होता है साइड अपोजिट टू 45, क्योंकि दोनों के दोनों 45 है, ये भी 45 ये भी 45 है। तो अगर इस 45 को मैं पकड़ूं तो इसका साइड अपोजिट क्या है, बीसी, ठीक है, बीसी है, और इस 45 को पकड़ो तो इसका साइड अपोजिट क्या है, एबी। मतलब यहाँ पे दोनों एक ही फॉर्मूले से दो वैल्यू निकलते हैं, यानी कि side opposite to 45 degree is equal to AB भी रहेगा, बीसी भी रहेगा, इज इक्वल टू क्या रहेगा, one by root two of hypotenuse. समझ में आ गया लॉजिक क्या है? वापस से इसके पहले का भी रिवाइज करवा रहा हूं। देखो कभी भी आपको साइड अपोजिट टू 30 डिग्री पूछा तो one by two of hypotenuse, side opposite to 60 degree पूछा तो वन नहीं root three by two of hypotenuse, और 45 डिग्री पूछा तो क्या हो जाएगा, one by root two of hypotenuse. बस और कुछ नहीं है, कुछ भी फर्क नहीं है इसके अंदर। तो यानी कि 45 के अपोजिट एबी भी है और 45 के अपोजिट बीसी भी है, तो एबी और बीसी का वैल्यू कितना हो जाएगा, one by root two of hypotenuse. Hypotenuse क्या है मेरा, AC, that is the formula. चलो अब इसके बेस पे भी फॉर्मूला है हमारा, एग्जांपल सॉल्व करते हैं। तो ये रहा एग्जांपल। चलो सबसे पहले एक ट्रायंगल दिया हुआ है एक्स वाई जेड, बना लेते हैं सबसे पहले ट्रायंगल। तो ट्रायंगल मैं बनाता हूं, ट्रायंगल एक्स वाई जेड, ठीक है। Let suppose this is my triangle जिसका नाम है एक्स वाई जेड। ये ट्रायंगल है मेरा जिसमें आपको बोल रहा है कि एंगल वाई जो है, ठीक है, सॉरी हाँ, इसका थोड़ा नेमिंग अलग करना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान से देखो क्या बोल रहा है, एक्स वाई जेड है ना, तो यहाँ पे मैं लेता हूं एंगल एक्स 90 डिग्री है, मतलब ये मेरा एक्स 90 डिग्री हो गया, ये वाई हो गया, ये जेड हो गया। तो एंगल वाई आपको बोला है 45 डिग्री है, एंगल जेड भी आपको बोला है 45 डिग्री, मतलब ये दोनों 45 डिग्री दिए हुए हैं, करेक्ट है। आपको क्या पूछा है कि एक्स वाई और एक्स जेड निकालो, तो ये एक्स वाई है, ये एक्स जेड है। तो अगर मुझे X Y is equal to X Z, दोनों दोनों सेम होंगे, एक्स वाई का वैल्यू भी और एक्स जेड का वैल्यू दोनों सेम क्यों होंगे, क्योंकि ये दोनों के दोनों साइड 45 के अपोजिट है। देखो ये एक्स वाई जो है, एक्स वाई ये भी 45 के अपोजिट है और ये जो एक्स जेड है ये भी 45 के अपोजिट है, मतलब ये दोनों के दोनों इज इक्वल टू क्या हो जाएंगे, one by root two of hypotenuse हो जाएंगे, one by root two of hypotenuse हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे, क्योंकि हमारा फॉर्मूला है साइड अपोजिट टू 45 डिग्री वाला फॉर्मूला, करेक्ट है। तो डाल दो इसमें value, that is one by root two multiply by hypotenuse क्या है मेरे लिए यहाँ पे, हाइपोटेनस ये है ना, वैल्यू दिया हुआ है, देखो कहां गया, जेड वाई का वैल्यू रूट थ्री रूट टू दिया हुआ है, ये वैल्यू थ्री रूट टू आपको दिया हुआ है, यानी कि मल्टीप्लाई बाय थ्री रूट टू दिया हुआ है आपको, that will be equal to क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये रूट टू और ये रूट टू कैंसिल हो जाएगा, तो मतलब सिर्फ और सिर्फ थ्री बच रहा है, मतलब मेरा जो एक्स वाई है इज इक्वल टू जो एक्स जेड है is equal to three centimetre आ रहा है। और कितना आसानी से बोलो, मुझे पांच सेकंड नहीं लगा होगा, ये तो मुझे एक्सप्लेन करने के लिए टाइम लग रहा है, नहीं तो आप सॉल्व अगर करोगे तो सिर्फ पांच सेकंड में आपका जो आंसर है वो आ जाएगा दोस्तों। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों? तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये लेक्चर आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ ये आज का जो टॉपिक है यहां पे मैं समाप्त करता हूं। Thank you so much guys for watching this video. बहुत ही सिंपल, बहुत ही स्वीट से एग्जांपल्स आते हैं इसके ऊपर, डेफिनेटली आप लोग अच्छे मार्क्स निकाल पाओगे, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूं, लेकिन आगे कंटिन्यूसली वीडियोस आते रहेंगे हमारे चैनल के ऊपर, साइंस के आ रहे हैं, मैथ्स के आ रहे हैं और कंटिन्यूसली बाकी स्टैंडर्ड, बाकी सब्जेक्ट्स के आ रहे हैं। तो बस अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो और कॉन्सेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहो। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, क्योंकि यार शेयरिंग नहीं करोगे तो शायद लोगों को पता नहीं चलेगा। तो प्लीज शेयर टू एवरीवन और उनको भी बोलना आगे शेयर करने के लिए, यार वन मिलियन काफी नजदीक आ चुका है दोस्तों, तो प्लीज आप लोग अगर सपोर्ट दिखाओगे तो हमारा वन मिलियन का जो सपना है दोस्तों वो जरूर से पूरा हो सकेगा। तो प्लीज सपोर्ट। एंड अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.